करनाल के निसिंग गॉंदर रोड पर 21 वर्ष ये अंकित नाम के युवक का शव मिलने से आसपास के इलाके में संसनी फैल गई सूचना के बाद निसिंग थाना पुलिस ने मो के परपुँचकर शव को अपने कबजे मे लेकर करनाल के कलपना चावला वैडिकल कॉलेई में पोश्ट माचम के लिए भेज दिया है इस दोरान निसिंग थाना के पुलिस जांच अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि उनको सूचना मिली थी कि किसी व्यक्ति का शव निसिंग गॉंदर रोड के पास नधी में मिला है जो सूखी है सूचना के अधार पर पुलिस ने मोके पर पहुचकर शव को कबजे में लेकर कलपना चावला मेडिकल कॉलेज में पॉच्ट मार्चम के लिए भेज दिया है उन्होंने बताया कि परिजनों की शिकायत पर मामला दर्च कर लिया गया है और दोशियों की गिरफतारी के लिए टीमें भेज कर आगे की कारेवाही प्रारम कर दी गई है फिलाल पुलिस मामले की जांच में जूटी है और आठ दस वेक्तियों के अनने के खिलाब मामला के ही है मतलले काश्टिजम पर इस तरह से कहां से मिली इसकी डैड़ बोड़ी मिली है जिक नर्दक नहर बोलते हैं निसंग से गुलब परोड़ पर जो नहर चलने रही सुखी है उसके अंदर मिली तो सब्राना जो भी बा इसके इसके अंदर मामला कर दा खिलाइन कर दा हैं तो गया अरस्ट लिकिया कि आज्म फ आप ले इसके बादी आठ नहरी कोई आरेश्टनी गाने जिएраш से बाड़ी अइसना नहरेज्डिश भी आritने पर रा मृट हमार गाराना जिए को पो और आपरहर राजगराना एंड जोती गार्डन अग जे बीडी बैंक्वेट एंटरप्राइब ऐसे ही लेटेस को बेर पाने के लिए बैल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने बाद